हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, मैं मिथिलेश माही। आज की इस सेशन में बात करेंगे जॉब से संबंधित। पूरा वीडियो देखिए और पूरा वीडियो देखने के बाद ही आपको पता चलेगा कि ये जॉब कैंपस कहाँ लगने वाला है और कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, किस प्रकार का सीवी बना के ले जाना है, किस प्रकार से Interview होगी, एक एक चीज़ बताऊंगा, पूरा वीडियो देखिए। और ये जॉब जो है डिप्लोमा वाले स्टूडेंट के लिए है, आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है और आप इस जॉब को कर सकते हैं, पा सकते हैं। इसके लिए आप पूरा वीडियो देखिए, एक एक चीज़ बात बताने वाला हूँ। सबसे पहले देखिए, ये नोटिस है 20 जनवरी 2024 का, बिहार सरकार श्रम संसाधन विभाग अपर प्रादेशिक नियोजनालय पटना के द्वारा है। ब्लॉक ए छठा तल नियोजनालय भवन पटना ना, ईमेल आईडी भी लिखा हुआ है। पत्रांक संख्या 53 है। आ, प्रेषक नियोजन पदाधिकारी अवर प्रादेशिक नियोजनालय पटना, सेवा में प्राचार्य न्यू Polytechnic college patna। अब देखिए, ये जो कंपनी है ना, ये न्यू Polytechnic college patna 13 को पत्र के माध्यम से इंफॉर्मेशन दे रहे हैं और बच्चों तक ये जानकारी पहुंचाने का काम करने का प्रयास भी कर रहे हैं। आगे कहता है विषय जॉब कैंपस के संबंध में। महाशय, उपर्युक्त विषय में संबंध में कहना है कि आपके संस्थान के परिसर में दिनांक 24/1/2024 बुधवार को जॉब कैंपस का आयोजन किया जाना है, जिसमें skill desk private limited company के प्रतिनिधि भाग लेंगे। जॉब कैंपस से संबंधित अन्य जानकारियां इस पत्र के साथ संलग्न है। अतः अनुरोध है कि उक्त जॉब कैंपस को सफल बनाने हेतु आवश्यक तैयारियों के साथ अभ्यर्थियों के बीच उचित माध्यम के द्वारा प्रचार प्रसार करना चाहेंगे, ताकि उक्त जॉब कैंपस में अधिक से अधिक विभागी भाग ले सके, प्रतिभागी भाग ले सके। विभाजन आ, नियोजन पदाधिकारी का सिग्नेचर है 20 जनवरी 2024 को। ये नोटिस जो है ना निकाला गया है इस कंपनी के माध्यम से। और ये एक लेटर जो है पटना Polytechnic college patna 13 को भेजा गया है कि मैं आपके कैंपस में फील्ड में जॉब कैंपस लगाएंगे और इसमें पॉलिटेक्निक वाले स्टूडेंट जो डिप्लोमा किए हैं उस सारे स्टूडेंट का सिलेक्शन करेंगे Interview के माध्यम से और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने के बाद। तो इसमें जो है कौन-कौन से स्टूडेंट भाग ले सकते हैं, इसलिए आपको मैं एक एक चीज़ बताऊंगा, पूरा देखिए वीडियो। देखिए ये Patna 13, आप लोग पटना में रह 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 रहे होंगे, उनके लिए भी बहुत अच्छी बात है। जो पटना में नहीं है, अपने अपने घर में है या किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट में है, तो आप 24 तारीख को पटना आके ये जॉब को प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ आके कैंपस में भाग लेना पड़ेगा, Interview देना पड़ेगा, डॉक्यूमेंट के साथ आना पड़ेगा, एक आपको सीवी बना लेना है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। देखिए इसमें बोला गया है diploma पास आउट इन 2024, पास आउट यानी 2021, 2022, 2023 और 2024 में जो भी स्टूडेंट डिप्लोमा पास किए हैं वो इसमें भाग ले सकते हैं। फिर से बता सकता हूँ, जो स्टूडेंट 2021, 2022, 2023 और 2024 में डिप्लोमा पास आउट हैं, पास किए हैं Polytechnic, तो आप इस जॉब का जो सेशन है, Interview है, उसमें आप भाग ले सकते हैं। बोला गया है I request all TPO please send your students, CTC 2.0 lakh per annum. आपको जो है ना कम से कम 2 लाख रुपया पर साल मिलेगा। इसमें किस ब्रांच के स्टूडेंट भाग ले सकते हैं? मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और सिविल ब्रांच के। ये चार ब्रांच के जो स्टूडेंट हैं, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और civil. Only diploma pass candidate passing year 2021, 2022, 2023 और 2024 में भी हो सकता है पास किए होंगे, देख लीजिएगा। वो सारे स्टूडेंट इस जॉब के सेशन में भाग ले सकते हैं। ये Patna 13 में जो कैंपस लगने जा रहा है उसमें आप 24 तारीख को भाग ले सकते हैं और मन चाहा, मन के मुताबिक अलग-अलग डिपार्टमेंट है उसमें आप जॉब ले सकते हैं। आगे देखिए क्या है, डिप्लोमा पास आउट होना अनिवार्य। Please read the details carefully and then apply. Only candidates who wish to join should apply. We have an urgent opening for Bajaj Auto Limited Aurangabad. ठीक है, तो ये कंपनी जो है बजाज ऑटो लिमिटेड है और ये बोला गया है कि जो भी नोटिफिकेशन है उसको केयरफुली अच्छे ढंग से पढ़ना है, कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लेके आना है, रिज्यूम बनाना है यानी सीवी, ये सारा चीज़ इसमें बताया गया है। ठीक है, आगे भी देखते हैं क्या-क्या इस नोटिफिकेशन में दिया गया है। नंबर ऑफ ओपनिंग मतलब सीट जो है 400 प्लस है। Location Aurangabad. Minimum qualification must be diploma pass out, there should be no backlog. अब देखिए इसमें बहुत बड़ी बात बोला गया है कि हम कम से कम 400 स्टूडेंट का सिलेक्शन करेंगे, मतलब 400 प्लस स्टूडेंट का। जॉब का जो लोकेशन होगा ना वो औरंगाबाद बिहार में ही है। और मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है डिप्लोमा पास यानी Polytechnic पास होना चाहिए। क्या-क्या था ब्रांच? मैकेनिकल था, इलेक्ट्रिकल था, इलेक्ट्रॉनिक्स और सिविल ब्रांच के स्टूडेंट।
अब आप लोग बोलते हैं ना कि इलेक्ट्रॉनिक्स में VACANCY नहीं है, तो आप लोग इलेक्ट्रॉनिक्स वाले इस फॉर्म को भरिए। फॉर्म भरना नहीं है, मतलब वहाँ पे जाके डॉक्यूमेंट सीवी बना के ले जाइए, आपका वेरिफिकेशन होगा। अब देखिए सबसे नीचे में क्या लिखा है, there should be no backlog. Backlog नहीं होना चाहिए, बैकलॉग वाले स्टूडेंट का सिलेक्शन नहीं करेगा, क्योंकि प्राइवेट कंपनी है, वो चाहता है कि वो बैकलॉग वाले स्टूडेंट नहीं होना चाहिए। फिर भी एक बार आप लोग ट्राई करिएगा, क्योंकि Interview लिया जाएगा ना, आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा बैकलॉग होने के बाद भी, ठीक है। लेकिन एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, ऐसा नहीं कि बैकलॉग है तो ट्राई नहीं करेंगे, ज़रूर कीजिएगा। आगे देखिए क्या कहता है, trade mechanical, automobile production, electrical, electronics, E N T C, civil. अब देखिए कुछ ब्रांच को इसमें बढ़ा दिया गया। आगे जो लिखा है ये मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, सिविल के साथ साथ दो ब्रांच को बढ़ाया है, ऑटोमोबाइल प्रोडक्शन और ई एन टी सी। जो भी डिप्लोमा किए हैं ना उनको पता होगा आपका कौन सा ट्रेड है, तो ये भी ट्रेड है डिप्लोमा में। तो ऐसे भी स्टूडेंट जो ऑटोमोबाइल प्रोडक्शन, फिर ई एन टी सी, ये कुछ ब्रांच है, इससे भी पास आउट है तो आप इसके लिए एकदम योग्य हैं। मेल और फीमेल दोनों के लिए। सैलरी देखिए कितना है, सोलह हज़ार पर मंथ है। ये सैलरी बढ़ता है, बहुत जल्दी बढ़ता है इस कंपनी में, प्राइवेट कंपनी में बहुत तेज़ी से बढ़ता है। Bus and canteen facility is available highly sustainable rate. तो आपको इसके लिए भी फैसिलिटी दिया जाएगा, बहुत अच्छा सुविधा रहेगा इस कंपनी में, इसीलिए नीचे इसको मेंशन कर दिया है। तो सोलह हज़ार पर मंथ आपको सैलरी मिलेगा शुरुआती में, क्योंकि आप तो देखिए शुरुआती में आप लोग को तो उतना जानकारी है नहीं, आपको तो ट्रेनिंग दिया जाएगा, फिर आप काम में लगोगे तो सोलह हज़ार रुपया बिहार में रह के आपका जो ट्रेड है उसी से संबंधित वर्क दे रहा है, तो इससे अच्छी बात हो ही नहीं सकता है। इसीलिए अगर आप लोग अभी किसी प्रकार का जॉब नहीं कर रहे हैं, जॉब की तैयारी में हैं, तो इसको ज़रूर करिए, अप्लाई करिए, जाइए Interview दीजिए। आगे कहता है bus and canteen facility is available highly the sustainable rate, come rate में मिल जाएगा। आगे कहता है कि uniform will be the provided by the company, accommodation will supported. देखिए मेरा थोड़ा इंग्लिश कमज़ोर है, इसीलिए थोड़ा आप लोग मेंशन कर लीजिएगा। कहता है कि we require the CV of every candidate who is willing to join immediately and fulfills the below mention criteria may be considered.
तो वो अपना लिख दिया इसमें बहुत सारा चीज़। तो आप लोग को करना क्या है, मैं आप लोग को खुल के बता देता हूँ। अगर आप Polytechnic से पास आउट हैं 2021, 22, 23 के सेशन में या 24 के सेशन में, उससे भी पहले अगर आप पास आउट किए हैं तो एक बार आप ज़रूर यहाँ विजिट कीजिए। आपका जो लोकेशन देखिए, इसमें थोड़ा इसको भी पढ़ लेते हैं, क्या कहता है, क्या क्या लाना है सर्टिफिकेट में। कहता है टेंथ या ट्वेल्थ दोनों में से कोई, या दोनों पास हैं तो कोई दिक्कत नहीं। टेंथ या ट्वेल्थ में चालीस परसेंट या उससे ज़्यादा मार्क्स होना चाहिए। डिप्लोमा में मैकेनिकल ऑटोमोबाइल प्रोडक्शन विथ, या सिविल हो, मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो, इलेक्ट्रॉनिक्स हो, कोई भी ब्रांच है डिप्लोमा में, तो आपका जो मार्क्स है ओवरऑल चालीस परसेंट या उससे ज़्यादा होना चाहिए। All diploma candidates from N A T S certified college are the eligible with forty five percent and above in the tenth, twelfth and diploma. मतलब पैंतालीस परसेंट से ज़्यादा मार्क्स आपका होना चाहिए। There are no more backlog. Backlog कहता है नहीं, या फिर आप लोग को क्या कहते हैं किसी भी सब्जेक्ट में क्रॉस लग जाता है, तो उस कंपनी का कहना है कि मैं ऐसे स्टूडेंट का सिलेक्शन नहीं करेंगे। लेकिन टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, मैंने इस प्रकार के बहुत सारे कैंपस को विजिट किया हूँ। बैकलॉग वाले स्टूडेंट को भी लेते हैं, जो जिनके पास नॉलेज अच्छा रहता है ना, वो मेंशन कर लेते हैं, ठीक है। आ, आगे कहता है however at the time of joining the candidate must have a passing certificate from college which means no active A T K T. A T K T क्या होता है छोड़िए। तो आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, ओरिजिनल सर्टिफिकेट प्लस सबका एक एक फोटोकॉपी लेके आना है, यानी टेंथ का मार्कशीट, टेंथ का सर्टिफिकेट, फिर ट्वेल्थ की है तो ट्वेल्थ का मार्कशीट, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट, फिर डिप्लोमा का सारे ईयर का ना, जितना भी सेमेस्टर का एग्जाम होता है सारे सेमेस्टर का मार्कशीट, फिर फाइनल ईयर का भी मार्कशीट आपके साथ लेके आना है। फिर डिप्लोमा का जो सर्टिफिकेट होता है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट होता है, वो भी लेके आपको आना है। एक रिज्यूम आपको बनाना है, उस रिज्यूम में सारा चीज़ मेंशन करना है, नाम, पता, एड्रेस, माता पिता का नाम, आपका date of birth, mobile number, email ID, फिर टेंथ का डिटेल रहेगा, ट्वेल्थ का डिटेल रहेगा अगर ट्वेल्थ किए हैं तो, फिर आपका डिप्लोमा का सारा चीज़ डिटेल रहेगा, किस कॉलेज से पढ़ाई किए हैं। तो एक सीवी बहुत अच्छे से बना लीजिएगा। अगर आपको सीवी बनाने के लिए नहीं आता है तो आप लोग हमको मैसेज कर दीजिएगा, हम आपको बना के यहाँ से भेज सकते हैं। उसके लिए थोड़ा सा बहुत कम प्राइस आपको लगेगा, क्योंकि हम भी किसी के यहाँ बनवाते हैं। अगर आप खुद से बना लीजिए या कहीं कैफ़े में जाके बना सकते हैं, नहीं तो आप मुझे सेंड करोगे तो मैं आपको अच्छे से बना के भेज दूँगा, ठीक है। ये सब चीज़ आपको लेके जाना है। तो फिर मैं एक बार बता देता हूँ आपको क्या क्या लेके जाना है। टेंथ का मार्कशीट, टेंथ का सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ का मार्कशीट, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट, डिप्लोमा का मार्कशीट सारे सेमेस्टर का प्लस फाइनल ईयर का, फिर मार्कशीट उसके बाद सर्टिफिकेट सब ले जाना है, फ़ोटो ले जाना है, रिज्यूम ले जाना है, सबका फ़ोटो कॉपी करवा लीजिएगा। ये सब आप खुद से अटेस्टेड कर लीजिएगा। कहाँ आना है? पटना आना है। पटना में कहाँ आना है? आप न्यू Polytechnic college patna 13। किस तारीख को आना है? 24 जनवरी 2024 को। ये कैंपस लगेगा, ये प्राइवेट कंपनी है। आपको मंथली कितना मिलेगा? सोलह हज़ार रुपया पर महीना, ये मिनिमम, उससे ये बढ़ता भी है सैलरी। आपको बस जो है, बस से कंपनी ले जाएगा, ले आएगा। जॉब जब जॉब करोगे तो ड्यूटी, फिर आपको कैंटीन में खाना जो है बहुत कम प्राइस में मिलेगा। यानी कहने का मतलब है कि बहुत कम कॉस्ट में आपको वहाँ पे रहने, खाने, पीने सब चीज़ की व्यवस्था रह जाएगा। और शुरुआती में सोलह हज़ार दे रहा है तो भाई कम नहीं दे रहा है, ठीक है। आप घर में बैठे हैं, आप जॉब कर लीजिए, आपके पास बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। इलेक्ट्रॉनिक्स वाले स्टूडेंट को तो बहुत ज़्यादा खुशी की बात है, क्योंकि उनके लिए तो जॉब बिहार में देता नहीं है जल्दी। और अगर आया है प्राइवेट तो कर लीजिए। मुझे इस सब कंपनी के बारे में पता है, ठीक ठाक देता। भागलपुर में जब थे ना तो कंप्यूटर वाले स्टूडेंट के लिए बहुत सारी कंपनी आई थी और कॉलेज से ही बच्चे को उठाया था। अभी वो लोग का पच्चीस तीस हज़ार रुपये सैलरी है। कुछ लोग तो घर बैठे ही काम कर रहे हैं, फिर भी उनको सैलरी मिल रहा है। इसीलिए आप लोग अगर घर में बैठे हैं तो अगर अपॉर्चुनिटी मिल रहा है जॉब का तो कर लेना चाहिए, ऐसे आपकी मर्जी, ठीक है। आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी हम आप लोगों के लिए जॉब से संबंधित या फिर किसी भी प्रकार के नोटिफिकेशन जो आए वो आप लोग को हम अपडेट करते हैं, वो जानकारी आपको मिलता रहे। खास करके हम डिप्लोमा वाले स्टूडेंट के लिए हर तरह के अपडेट लाते रहते हैं। और इस जॉब से संबंधित कुछ और भी जानकारी होगा तो आपको हम 24 तारीख से पहले ही दे देंगे और आपको लोकेशन भी शेयर कर देंगे ग्रुप में। और टेलीग्राम जो ग्रुप है ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उसको ज्वाइन कर लीजिए, ताकि वहाँ पे हम आपको पीडीएफ भेजेंगे, हर तरह का जानकारी देते रहेंगे। और फरवरी से हम एसएससी जेई का तैयारी करवा रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में, और वहाँ हम आपको थ्योरी के साथ साथ ऑब्जेक्टिव बताएंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे, इंपॉर्टेंट कौन सा बुक है जहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है उसके बारे में बताएंगे, नोट्स भी देंगे। ये सब चीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलेगा, ताकि आप लोग एसएससी जेई की जो तैयारी है 2024 का जो VACANCY आने वाला है और उसका डेट भी दे दिया गया है, जून में एग्ज़ाम होने वाला है, और उसका तैयारी आप लोग को अच्छे से हम करवा देंगे, आपको मोटिवेट करेंगे, खुद से आपको मेहनत करवाएंगे, हर तरह से आपको अपडेट करते रहेंगे, ठीक है। इसलिए इस, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको यहाँ पे हर तरह से जानकारी फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलेगा। और दूसरी बात है कि अगर ये जो VACANCY जिसके बारे में मैंने अभी बात किया है उससे कुछ भी अपडेट चौबीस तारीख से पहले आएगा तो आप लोग को हम चौबीस तारीख से पहले ही बता देंगे वीडियो के माध्यम से, फिर ग्रुप में भी मेंशन कर देंगे सारा हर चीज़, ठीक है। तो पटना में आप लोग आके चौबीस तारीख को Interview दीजिए और अगर आपको सिलेक्शन होता है तो जॉब कीजिए। एक साल तक समझ लीजिए आपको अगर सोलह हज़ार मिल रहा है ना, सोलह हज़ार से बढ़ भी जाएगा, पच्चीस हज़ार भी तक देगा। हर तरह की कंपनी आती है तो सबका अपना अपना अलग सैलरी का क्राइटेरिया रहता है। और भी कंपनी आएगी बिहार में, आप लोग का सिलेक्शन करेगा, तो इसीलिए वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तो और भी कंपनी आएगी तो उसके बारे में बताएंगे ताकि आपके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा, ठीक है। Thank you, फिर मिलते हैं अगले सेशन में।